हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सब लोग। मैं आशा करता हूं काफ़ी बेहतरीन होंगे आप सब लोग। मेरा नाम है हरिओम सिंह और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का HARIOM Education यूट्यूब चैनल पर। आज से हम लोग आरंभ बैच में एक नया चैप्टर फिजिक्स से लेने जा रहे हैं जिसका नाम है work energy and power. आज मैं उसका लेक्चर नंबर वन लेकर आया हूं। आज हम आपको पढ़ाएंगे कि work क्या होता है। work मतलब क्या होता है? काम करना। काम करना क्या होता है? जैसे खाना बनाना, रोटी बनाना, सब्जी बनाना, पढ़ाई करना, सोना, गाना गाना, क्या ये सब काम है? नहीं। साइंस के टर्म में ये सब काम करना बिल्कुल नहीं है। साइंस के टर्म में काम करना क्या है वो आपको इस लेक्चर में आज हम बताएंगे। कभी भी भूल के मम्मी को ये नहीं कहना जो मम्मी तुम जो रोटी बना रही हो ये काम करना नहीं होता है, नहीं तो आपको लात जूता पड़ सकता है, ठीक है, और भी बहुत सारा आशीर्वाद मिलेगा, तो मुझे नहीं फंसाना, ठीक है। साइंस के टर्म में इसको काम करना नहीं बोलते हैं, खाना बनाना को, ठीक है। चलिए उसके बाद आज हम लोग देखेंगे work का एसआई यूनिट क्या होता है। सबसे पहले work का साइंटिफिक concept हम लोग देखेंगे। उसके बाद हम लोग work डन जो एंगल पे होता है उसके बारे में बातचीत करेंगे। एंगल पर मतलब समझते हो ना, जहां से question आता है और आप गलत करके आ जाते हो, कॉस थीटा आ जाता है, देख के आप बहुत ज़्यादा डर जाते हो, वही वाला है भाई। अरे बहुत ईजी होता है एंगल वाला सवाल, ठीक है, बहुत ईजी होता है। आपको देख के ना डरना है ना घबराना है। आपको मैं जैसे बताऊंगा वैसे कर लीजिएगा, ये सवाल आपका बन जाएगा, ठीक है, कोई भी डाउट नहीं आएगा। उसके बाद हम लोग बहुत सारा क्वेश्चंस करेंगे, बहुत सारा नहीं, कितना करेंगे, तीन करेंगे, तीन question करेंगे, ठीक है। उसके बाद positive, negative and zero work के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करें इस लेक्चर को, करते हैं शुरू इस लेक्चर को। आपको कॉपी निकाल लेना है और नोट करना है। अगर आप नोट्स बनाना नहीं चाहते हैं तो नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वो नोट्स स्कैन किया हुआ रहेगा ए फोर साइज में, आप उसको किसी भी शॉप से जाकर निकलवा भी सकते हैं, ठीक है, या आप खुद ही लिख लीजिए। कितना निकलवाने जाओगे भाई, परेशान हो जाओगे, टाइम वेस्ट होगा, उससे अच्छा है लिख ही लो, और नहीं तो डाउनलोड करके आप फोन में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं एक नया chapter, work energy and power, ठीक है, work energy and power. देखो भाई, जितना भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है सबको काम करने के लिए खाना का जरूरत पड़ता है। जरूरत पड़ता है कि नहीं? फूड का जरूरत पड़ता है। फूड से हम लोग को एनर्जी मिलता है, फूड से एनर्जी मिलता है, जिससे हम लोग अपना जीवन का जो भी प्रोसेसेस है, लाइफ प्रोसेसेस, वो सब अच्छे से सस्टेन कर पाते हैं, ठीक है। जो भी हम लोग के ज़िंदगी का एक्टिविटीज है, जो भी काम है, सब करते हैं हम लोग, ठीक है। जो भी ज़िंदगी का एक्टिविटीज है वो सब हम लोग करते हैं। जैसे क्या क्या करते हैं, क्या क्या करते हो भाई? खेलते हो, गाना गाते हो, बुक पढ़ते हो, ये सब करते हो, ठीक है। प्लेइंग, सिंगिंग, ठीक है, कुकिंग, चैटिंग, जो भी है, ठीक है। और भी बहुत सारा चीज़ करते होगे, जैसे रील्स देखते होगे, दिन भर लिखते होगे, जंप करते होगे, यही सब, ठीक है। राइटिंग हो गया, ठीक है, जंपिंग। अब का बच्चा तो क्रिकेट भी नहीं खेलता है, ठीक है, क्रिकेट तो नहीं खेलते होगे, ठीक है, नहीं खेलते होगे। और भी बहुत सारा चीज़ कर सकते हो, जैसे साइकिलिंग कर सकते हो, ठीक है। कोई साइकिलिंग नहीं करता, सब बाइक लेके भाग जाता है, ठीक है। और भी बहुत सारा चीज़ कर सकते हो, जैसे रनिंग, ठीक है, कभी रेस लगाए हो, वो भी नहीं किए होगे, ठीक है, रनिंग। तो ये सब हम लोग का ज़िंदगी का एक्टिविटीज सब है, जिस सबको करने के लिए हम लोग को फूड का ज़रूरत पड़ता है और एनर्जी मिलता है तभी हम लोग करते हैं, समझ गए, ठीक है। एक सवाल मैं आपसे पूछता हूँ, क्या पढ़ाई करना काम करना है? ना। क्या खेलना काम करना है? ना। क्या खाना बनाना काम करना है? नहीं, समझ गए। खाना बनाना कोई काम करना नहीं है, समझ गए, ठीक है। मम्मी से ये जाकर नहीं पूछना कि मम्मी तुम जो खाना बनाती हो कोई काम नहीं करती हो, ठीक है, नहीं तो लात जूता हंड्रेड परसेंट आपको पड़ेगा और आशीर्वाद तो इतना मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। <laughs> चलिए हाँ आगे बढ़ते हैं, ठीक है। वो सब साइंस के टर्म में काम करना नहीं है कुकिंग, समझ गए, ठीक है। जैसे आप बुक पढ़ते हो, आप बहुत सारा बुक पढ़े जा रहे हो, ठीक है, लगातार बुक पढ़े जा रहे हो, ठीक है, स्टडी कर रहे हो, बुक्स पढ़ रहे हो, रीडिंग बुक्स, कई सारा बुक्स को लाइन बाय लाइन पढ़ लिए। अब बोलोगे कि हम बहुत काम कर लिए, ठीक है, डायग्राम एक ड्रॉ कर लिए, बहुत काम कर लिए, क्या ये भी work है? ना भाई ना, ये कोई भी काम नहीं है, ठीक है। आप स्कूल जाते हो, ठीक है, स्कूल जाते हो कि नहीं? वो भी जाना छोड़ दिए। कितना ऐसा बच्चा है जो कि हर रोज स्कूल नहीं जाता, बहुत सारा इसमें मिलेगा, ठीक है। तो ये सब जो आप काम करते हो, इसमें आप तो थक तो जाते हो, ठीक है, आपका एनर्जी बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट होता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी बर्बाद होता है, लेकिन ये काम नहीं है, समझ गया, ये कोई काम करना नहीं हुआ। क्या चीज़ के टर्म में? साइंस के टर्म में। क्यों? क्योंकि इसमें कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होता है। आए, ये क्या है भाई डिस्प्लेसमेंट? बताता हूँ, बताता हूँ, चिंता नहीं करना है। सबसे पहले आप work का डेफिनेशन देख लो, ठीक है, work का डेफिनेशन, work का पहले डेफिनेशन देखो, ठीक है, work का definition, a work is said to be done A work is said to be done, ठीक है। कब कहा जाएगा कि कोई भी काम हुआ? If on applying a force on a body, समझ गया, if on applying force on a body या ऑन एन ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप फोर्स लगाए, जैसे ये मार्कर है, इसके ऊपर क्या किया आप फोर्स लगाए और ये अपना जगह को चेंज कर लिया, and it is displace from its position, ठीक है, and it is displaces from its position, ठीक है। इसका मतलब पहले समझो, ठीक है। Work is said to be done if on applying force on an object, ये एक ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर हम लोग फोर्स लगाए, and it is displaces from its position, और ये क्या अपने जगह से हिला, फोर्स लगाए तो हाँ हिला, समझ गया। तो क्या work इसको बोलेंगे? हाँ इसी को work बोलेंगे, ठीक है। अब जो फोर्स हम लोग लगाए, पोजीशन जो चेंज हुआ, वो जैसे मान लो ये हम लोग फोर्स इधर लगा रहे हैं, ठीक है, इधर लगा रहे हैं, फोर्स हम लोग इधर लगा रहे हैं, तो मार्कर इधर ही जा रहा है, इधर ही जा रहा है, तभी बोलेंगे कि work डन हुआ। अगर फोर्स हम लोग इधर लगा रहे हैं, ठीक है, अगर इधर से कोई भी फोर्स उल्टा डायरेक्शन में लग गया तो वहां पे थोड़ा concept उल्टा पुल्टा हो जाएगा, ठीक है, वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, समझ गए। Work is said to be done if on applying force on object it is displaces from its position. किस डायरेक्शन में? फोर्स के डायरेक्शन में, समझ गए। यह भी इंपॉर्टेंट है, लिख देता हूं यहां पर, in the direction of force, in the direction of force. Displacement कहाँ होना चाहिए? फोर्स के डायरेक्शन में। जैसे आप फोर्स इधर लगा रहे हो, जैसे ये मार्कर है, फोर्स इधर लगा रहे हो तो इधर ही जाना चाहिए, समझ गए, in the direction of force, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, समझ गए। ये सब जो हम लोग कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, रीडिंग बुक कर रहे हैं, इसमें कोई भी डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा, जगह चेंज नहीं हो रहा है, समझ गए। डिस्प्लेसमेंट का मतलब समझते हो ना, प्लेस को चेंज करना, ठीक है, प्लेस चेंज, ठीक है। अगर आप एग्जैक्ट डेफिनेशन देखना चाहते हो डिस्प्लेसमेंट का तो Class 9 का Chapter नंबर 1 में चले जाइए।
अब इसी डेफिनेशन को हम लोग साफ-साफ शब्द में लिखते हैं, ठीक है। work का डेफिनेशन का साइंटिफिक concept हम लोग लिखते हैं, ठीक है। work का हम लोग साइंटिफिक concept देखते हैं, ठीक है। जो भी मैं अभी डेफिनेशन में लिखा उसको साफ-साफ शब्दों में लिखते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें कचरा हो गया था, अब इतना कौन याद करेगा, समझ गया, ठीक है। कब हम लोग कहेंगे कि work हुआ, कब हम लोग कहेंगे कि work हुआ साइंटिफिक टर्म में, ठीक है। तो उसका जो पहला रीजन है वो होना चाहिए क्या चीज, फोर्स लगना चाहिए। जैसे ये मार्कर है, इसके ऊपर फोर्स लगना चाहिए, force should be act on an object, ठीक है। Force should be act on an object, object के ऊपर फोर्स लगना चाहिए। जैसे देखो भाई, ये ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर फोर्स लगा, work डन, समझ गए। और the object must be displace, समझ गए। सेकेंड रीजन क्या है, ऑब्जेक्ट मस्ट बी डिस्प्लेस्ड, ठीक है। ऑब्जेक्ट का जगह जरूर चेंज होना चाहिए, अगर जगह चेंज नहीं होगा work डन नहीं हुआ। जैसे इसके ऊपर आप फोर्स लगा रहे हो, ये हिल नहीं रहा, जगह चेंज नहीं हो रहा है, कोई work डन नहीं, नो work डन, ठीक है। बोथ कंडीशन अप्लाई होना चाहिए, बोथ कंडीशंस अप्लाई होना चाहिए work डन के लिए, तभी work होगा। और नहीं अगर एक भी कंडीशन अप्लाई नहीं हुआ, work डन नहीं होगा, ठीक है, समझ गए। फोर्स तो लगना चाहिए ऑब्जेक्ट के ऊपर और ऑब्जेक्ट अपना जगह चेंज करेगा तभी होगा work डन। एग्जाम्पल देख लो भाई, सुरेश है, ठीक है। सुरेश का क्या कर रहा है, ट्रॉली को खींच रहा है, ट्रॉली को पुल कर रहा है, ठीक है, ट्रॉली को खींच रहा है। सुरेश है जो कि ट्रॉली को पकड़ के ऐसे ऐसे करके खींच रहा है, तो क्या work डन हुआ? हुआ। क्यों हुआ work डन? क्योंकि फोर्स लगा रहा है ऑब्जेक्ट के ऊपर। सुरेश क्या कर रहा है, ट्रॉली को पकड़ के खींच रहा है, फोर्स लगा रहा है, और ऑब्जेक्ट मस्ट बी डिस्प्लेस। क्या वो ट्रॉली खिंचा रहा है? खिंचा रहा है, तो work डन हुआ? हुआ। वही छोटा बच्चा, उसका सुरेश का छोटा बच्चा, जैसे छोटा बच्चा नहीं, छोटा भाई मान लो महेश है, ठीक है, वो उसको खींच रहा है, उसे खिंचाएगा नहीं खिंचाएगा, ठीक है। वो फोर्स तो लगा रहा है, force should be act on an object, ठीक है, ऑब्जेक्ट को खींच रहा है लेकिन वो खिंचा नहीं पा रहा है, समझ गए, ऑब्जेक्ट डिस्प्लेस नहीं हो रहा है। क्या work डन हुआ? नहीं हुआ। अगर उसका छोटा भाई खींचेगा, खिंचाएगा? नहीं खिंचाएगा, समझ गए, क्लियर है। तो एग्जाम्पल में सुरेश क्या कर रहा है, ट्रॉली को खींच रहा है, तो ट्रॉली कुछ दूर चला जाएगा, समझ गए, ट्रॉली मूव्स करेगा कुछ दूरी तक जाके, ठीक है, ट्रॉली मूव करने लगा, कुछ डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक है, समझ गए, क्लियर है।
सुरेश क्या कर रहा है बताइए? एक्सर्टेड फोर्स ऑन ट्रॉली, ठीक है। सुरेश क्या कर रहा है? ट्रॉली को खींच रहा है, ट्रॉली के ऊपर फोर्स लगा रहा है, और ट्रॉली क्या हो रहा है? एंड इट इज डिस्प्लेस्ड, और वो अपना जगह को चेंज कर रहा है, पोजीशन को चेंज कर रहा है, प्लेस को चेंज कर रहा है। तो क्या हुआ? Work done. क्लियर है, समझ गए? अब हम लोग एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करते हैं, work done by a constant force. Work done by a constant force, ये क्या टॉपिक है भाई, चलो डिस्कस करते हैं। Work डन का पहले आप फॉर्मूला सीखो, ठीक है। Work डन का फॉर्मूला, Work डन का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। क्या होता है बता? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। इसको हम लोग पहले समझने का कोशिश करते हैं। जैसे मान ले ये एक ऑब्जेक्ट है, ये क्या है? एक ऑब्जेक्ट है, ये एक मान लेते हैं ब्लॉक्स है, ठीक है, जो कि जमीन पर रखा हुआ है। इसके ऊपर हम लोग क्या किए? फोर्स लगा दिए, फोर्स लगा, एक ब्लॉक रखा हुआ है, ब्लॉक रखा हुआ उसके ऊपर हम लोग फोर्स लगा, ये एक ऐसा ब्लॉक रखा हुआ, फोर्स लगा है, ठीक है, फोर्स लगा है। तब क्या हुआ, ये अपना जगह को चेंज करके यहां से यहां पर आ गया ये ब्लॉक, समझ गए, ठीक है। ये है ब्लॉक का इनिशियल पोजीशन। इनिशियल पोजीशन मतलब होता है स्टार्टिंग वाला पोजीशन, पोजीशन मतलब जगह, और ये है ब्लॉक का फाइनल पोजीशन। फाइनल पोजीशन क्या होता है? जहां पर ब्लॉक पहुंच गया, ठीक है। ब्लॉक पहले यहां पर था, ठीक है, अब यहां तक पहुंच चुका है, मतलब ये मान लो यहां से यहां तक एस डिस्टेंस ट्रेवल किया, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? एस डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक है। तो Work डन क्या होगा? Work डन क्या होगा बता? Work डन, ये जो फोर्स, जितना न्यूटन का हम लोग फोर्स लगा रहे हैं, जितना न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, इनटू कितना ये जगह अपना चेंज किया, कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, डिस्प्लेसमेंट को हम लोग एस से दिखा रहे हैं, कितना जगह अपना चेंज किया, उसको अगर मल्टीप्लाई कर दोगे तो वही हो गया Work डन का फॉर्मूला। Work डन क्या होता है? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। क्लियर है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट किधर होना चाहिए? In the direction of force, जहां फोर्स लग रहा है उसके डायरेक्शन में, ठीक है, in the direction of force. Clear है? इसमें किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। कोई भी डाउट है बता? नहीं होगा, ठीक है। इसको जल्दी से नोट डाउन कीजिए। तो Work डन को हम लोग एक और तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, Work done by a force on an object is, ठीक है, Work done by a, work done को हम लोग फोर्स के टर्म में अब डिफाइन करते हैं, ठीक है। Work done by a force on an object, ठीक है, उसको हम लोग इस टर्म में डिफाइन करते हैं, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट टर्म में, ठीक है। Work done by a force on an object, object is defined as, defined as equal to the product of magnitude of force, defined as product of magnitude of force and displacement. हो गया खत्म, समझ गए, ठीक है। तो work done by a force on an object is defined as the product of magnitude of force, जितना फोर्स लगा रहे हो, एंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, समझ गया। Work done by a force on an object is equal to the magnitude of the force multiply by the distance moved, ठीक है। डिस्टेंस किधर होना चाहिए, डिस्टेंस मूव या डिस्प्लेसमेंट किधर होना चाहिए, in the direction of force, जिधर आप फोर्स लगा रहे हो उधर ही, समझ गया। डिस्प्लेसमेंट आगे लिख भी सकते हो, मन है तो लिख लीजिए in the direction of force, नहीं मन है कोई बात नहीं, क्लियर है। अब हम लोग देख लेते हैं si unit of work, ठीक है, work का एसआई यूनिट। अब हम लोग देख लेते हैं si unit of work, si unit of work. देखो भाई, work का एसआई यूनिट बहुत इजी होता है, ठीक है, इसमें बहुत सारा बच्चा कंफ्यूज रहता है, क्यों रहता है भगवान जाने। Work क्या होता है, F into S, work done क्या है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, सही बात है, सही बात है ना। चलो फोर्स का एसआई यूनिट सबको पता है, न्यूटन होता है। डिस्प्लेसमेंट का क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट सेकेंड नहीं है भाई, डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट को हम लोग एस से लिख देते हैं, ठीक है। जैसे मान लो फोर्स एक न्यूटन का है, अगर वो एक मीटर ट्रेवल किया, ठीक है, एक मीटर मूव किया, तो उसी को हम बोलेंगे work done वन न्यूटन मीटर, ठीक है, न्यूटन मीटर, समझ गया। एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एस क्या है बता, डिस्प्लेसमेंट, टाइम नहीं है, समझ गए। बहुत सारा बच्चा इसमें कंफ्यूज होता है, कंफ्यूज नहीं होना है, क्लियर। और एक न्यूटन मीटर को ही हम लोग जूल भी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? जूल बोल देते हैं, समझ गए। अगर कोई बोलेगा एक जूल क्या है तो बता वन न्यूटन मीटर, समझ गए, one newton into one metre, one newton into one metre, clear है। बराबर क्या है? One joule, clear, one joule, clear. और इसको आप कैसे शॉर्ट में लिख सकते हो? सिंपली न्यूटन मीटर। एक छोटा सा मैं आपको चीज बताता हूं, इसको ध्यान रखिएगा। देखो भाई, कभी भी एसआई यूनिट जब आप लिख रहे होते हो, एसआई यूनिट लिख रहे होते हो, अगर साइंटिस्ट का नाम यूज करना है, जैसे न्यूटन एक साइंटिस्ट का नाम है, तो वो कैपिटल लेटर में लिखना पड़ता है। अगर आप एसआई यूनिट लिख रहे हो, अगर साइंटिस्ट का नाम यूज कर रहे हो, अगर उस साइंटिस्ट का नाम का स्मॉलर फॉर्म यूज कर रहे हो, पहला लेटर यूज कर रहे हो, तो हमेशा कैपिटल लेटर। अगर उस साइंटिस्ट का पूरा नाम लिख रहे हो तो हमेशा छोटा लेटर होना चाहिए। ये न्यूटन नहीं चलेगा, समझ गए। ये, ये न्यूटन लिखोगे गलत हो जाएगा। कौन सा एन लिखना है न्यूटन में? छोटा वाला एन, समझ गए। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो वन जूल को भी हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पर इसको फोर्स को डिफाइन किए, वैसे ही वन जूल को डिफाइन कर देते हैं, one newton into one metre, वही क्या हो गया, एक जूल, समझ गया। One joule is the amount of work done on an object, समझ गया, आपको लिख के बताना है। One joule is the amount of work done on an object. One joule, one joule को बस डिफाइन कीजिए, ठीक है, समझ गया। ठीक है, वन जूल को डिफाइन कीजिए। One joule is the amount of work done on an object. क्या होगा बताइए, एक न्यूटन जब फोर्स अप्लाई करेंगे, when a force of one newton, when a force of one newton, जब एक न्यूटन का हम लोग फोर्स लगा रहे होंगे, एक न्यूटन का फोर्स लगा रहे होंगे, डिस्प्लेसेस इट बाय वन मीटर, ठीक है, डिस्प्लेसेस इट बाय वन मीटर। अगर एक न्यूटन का फोर्स जैसे इस ब्लॉक पे हम लोग लगा रहे होंगे, एक मीटर डिस्प्लेस होना चाहिए, उसी को बोला जाता है एक जूल। एक joule is the amount of work done on an object when a force of one newton displaces it by one metre, ठीक है, ठीक है, along the direction of force, ये लाइन तो ऐड कर ही देना है, along the direction of force, clear है, समझ गया, क्लियर।
ठीक है, along the direction of force या along the line of action भी लिखा आता है। लाइन ऑफ एक्शन मतलब वही डायरेक्शन ऑफ द फोर्स, समझ गए। डायरेक्शन के जगह पर लाइन ऑफ एक्शन भी बुक में लिखा मिलेगा तो घबराना नहीं है, क्लियर है। डायरेक्शन के जगह पर यह भी वर्ड यूज रह सकता है। चलिए अब हम लोग question कर लेते हैं, रुक जाइए मैं बुक ढूंढ के लाता हूँ, एक मिनट बस रुके रहिए, एक मिनट बस। क्या अभी पढ़ाया था, si unit of work. हाँ रुक जाइए, इससे रिलेटेड एक question देता हूँ, उसको करके दिखाइए। समझ में आ रहा है सभी लोगों को? आ ही रहा होगा, डाउट नहीं होना चाहिए। आसान चैप्टर है भाई, बहुत आसान चैप्टर है। ठीक है, अभी जो मैं पढ़ाया उसी से रिलेटेड देता हूँ, बहुत आसान question, एक लाइन में बनने वाला। ठीक है, a force of 10 newton acting on, अरे यार ये भिंगा हुआ है, ऑन एन ऑब्जेक्ट, ठीक है, दिख रहा होगा, ठीक है, the object is displaced through, displaced through 5 meter in the direction of force. What is the Work done in this case. ठीक है, चलिए इस सवाल को बना के दिखाइए, पढ़िए इस सवाल को। क्या है, a force of 10 newton acting on an object. जैसे मान लेते हैं ये ऑब्जेक्ट है, इसके ऊपर 10 न्यूटन फोर्स अप्लाई हो रहा है। The object is displace through 5 metre. कितना ऑब्जेक्ट डिस्प्लेस हुआ? 5 metre. In the direction of force, जिधर फोर्स लग रहा है उसी के डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट गया है, सही बात है, इधर ही गया है। What is the work done in this case, तो work डन का फॉर्मूला क्या होता है? Force into displacement. फोर्स कितना न्यूटन है? 10 न्यूटन। डिस्प्लेसमेंट कितना मीटर है? 5 मीटर। कितना हो गया? 50 न्यूटन मीटर। न्यूटन मीटर को हम क्या बोलते हैं? जूल। खत्म। समझ गए, क्लियर है? इसको नोट डाउन कर लीजिए। अब हम लोग एक और छोटा सा concept पढ़ते हैं। अब आप क्या पढ़े हैं अभी, आप क्या पढ़े हैं बताइए। जैसे ये ऑब्जेक्ट है तो इसको हम लोग ऐसे धक्का दे रहे थे, इस ऑब्जेक्ट को हम लोग ऐसे धक्का दे रहे थे। अब बचपन में कभी ऐसा हुआ है कि जो छोटा बच्चा वाला जो कार होता है, कार कभी खरीदे हो, वो जो छोटा बच्चा का कार होता है तो उसको सब रस्सी बांध देता है, कार के किसी भी पार्ट में एक जगह रस्सी बांध देगा, ठीक है, कार का कोई भी पार्ट में रस्सी बांध देगा और बच्चा ऐसे खींचते हुए जाता है, ठीक है। जैसे मान लो ये छोटा सा, रुक जाइए, कहाँ पर बताऊं, इसको रब कर दूं क्या? ठीक है, रब कर दूं, नहीं, चलिए इसको समझिए। जैसे मान लीजिए ये प्यारा सा महेश है, ठीक है, ठीक है, ये क्या है? महेश है प्यारा सा, ठीक है। ये क्या किया, एक कार को पकड़ के खींच रहा है। ये क्या कर रहा है, एक कार को पकड़ के खींच रहा है, कार को पकड़ के और खींचे जा रहा है। जैसे मान लो ये कार है, ये है, ये प्यारा सा कार है, इसको ये पकड़ के ऐसे खींच रहा है। जैसे होता है ना, ये कार है, उसको रस्सी बांध के ऐसे खींच रहा है, ये क्या है, रोप है, और महेश अपने हाथ से इसको खींचे जा रहा है, समझ गए, ये महेश का हाथ है, ये इसको पकड़ के ऐसे खींच रहा है, ठीक है, इसको पकड़ के खींच रहा है, समझ गया। ये जैसे मान लेते हैं ग्राउंड है, ये क्या है, जमीन है, जिस जमीन पर ये महेश खड़ा होकर खींच रहा है इस कार को, समझ गया, ठीक है, अच्छी बात है। यहां तो हम लोग फोर्स समझ गए थे कि जमीन पर ही ऐसे हो रहा था, समझ गए, जमीन पर ही धक्का दे रहे थे। जैसे फ्रिज रखा हुआ, धक्का दोगे तो जमीन पर धक्का दोगे, लेकिन कार तो ऐसे ही खींचोगे ना, ऐसे ही खींचोगे, ठीक है। अब फोर्स किधर लगा रहे हो अभी बता, फोर्स किधर लगा रहे हो, इधर, ठीक है, जिधर कार खींचोगे उधर ही फोर्स लग रहा है ना, तो इधर लग रहा है फोर्स। कार बढ़ेगा कैसे, अब इस कार को जब आप खींचोगे तो कार तो जमीन पर ही बढ़ेगा ना, हाँ, कार का डिस्प्लेसमेंट किधर होगा, इस डायरेक्शन में, समझ गए, कार का डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में होगा, और इसके और इसके बीच में कुछ एंगल बन जाएगा, ठीक है, इसके और इसके बीच में कुछ एंगल बन जाएगा, उस एंगल का हम एक नाम दे देते हैं, कुछ भी नाम दे दीजिए, ठीक है, ए बी सी डी जो मन में करता है वो नाम दे दीजिए। तो हम अपने मन से एक नया सा यूनिक सा नाम देते हैं। इस नाम को बोला जाता है थीटा। क्या बोला जाता है? ये लिखा कैसे जाता है पहले ये सीखिए, ठीक है। बहुत बच्चा को लिखने ही नहीं आता है, देखो भाई, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। इसको हम क्या बोले? थीटा। ये क्या है? थीटा, थीटा, समझ गए? ये थीटा मान लेते हैं इसको हम लोग थीटा एंगल पे खींच रहे हैं, ए एंगल पर खींच रहे हैं, बी एंगल पे खींच रहे हैं, जो मान, जो नाम देने का मन है वो दे दीजिए। तो ऐसे ही मान लेते हैं थीटा हम लोग इसका नाम दे दिए, मतलब इस कार को थीटा एंगल पे वो बच्चा खींचे जा रहा है रस्सी बांध के, और ये कार इस डायरेक्शन में खिंचा रहा है, समझ गया। तो इस कंडीशन में जो work का फॉर्मूला होता है ना, वो एफ इंटू एस गलत हो जाएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। तो आखिर होगा क्या? तो वो फॉर्मूला होगा force into displacement into cos theta. क्या होगा? Force into displacement into cos theta, force into displacement into cos theta. ये फॉर्मूला हमेशा सही नहीं होगा, ये फॉर्मूला बहुत सारे जगहों पर जाकर गलत हो जाएगा, लेकिन ये फॉर्मूला हमेशा सही होगा, ठीक है, ये ऑलवेज वैलिड, समझ गए। लेकिन ये फॉर्मूला हमेशा वैलिड नहीं होगा, समझ गए। यहाँ पर ये फॉर्मूला गलत हो जाएगा, लेकिन ये formula F S cos theta हर जगह अप्लाई होगा, इवन इस सवाल में भी अप्लाई होगा। हम अप्लाई करके आपको आगे थोड़ी देर में बताएंगे, समझ गए। तो work डन का फॉर्मूला क्या है? एफ एस कॉस थीटा। अब बहुत सारा बच्चा का पेट में एकदम खुजली मच गया होगा, कॉस थीटा। अरे भाई थीटा क्या है? जैसे इस कार को आप 45 डिग्री पे मान लो खींचोगे, 60 डिग्री पे खींचोगे, 90 डिग्री पे खींचोगे तो वही होगा ना। जैसे मान लो इस कार को आप 45 डिग्री पे खींच रहे हो तो कॉस 45 डिग्री, 30 डिग्री पे खींच रहे हो कॉस 30 डिग्री, आप इसको 0 डिग्री पे खींच रहे हो कॉस 0 डिग्री, 180 पर खींच रहे हो, मतलब जो भी डिग्री पे आप खींच रहे हो वो उसका एंगल हो गया, समझ गया। 90 पे खींच रहे हो कॉस 90 डिग्री, समझ गए, क्लियर। तो अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर हमको तो ये पता ही नहीं है कि कॉस 0 क्या होता है, कॉस 30 क्या होता है। चलो मैं बताता हूँ, ठीक है। कॉस पहले 0 डिग्री का जान लो, 0 डिग्री। देखो भाई कहीं भी कॉस 0 डिग्री आ गया, 0 डिग्री, 0 डिग्री का मतलब हमेशा 1 होता है, समझ गया। अब कॉस 30 डिग्री का कितना वैल्यू होता है, ये भी जो जो मैं बता रहा हूं बस इतना आपको याद रख लेना है, ज्यादा याद करोगे तो गड़बड़ा जाओगे, समझ गए। कॉस 30 डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू। मान लेते हैं 30 डिग्री पर कार को खींच रहा है तो वहां कॉस 30 के जगह बस आपको ये डाल देना, question सॉल्व कर देना, बन जाएगा, समझ गए। फिर और भी आता है कॉस 45 डिग्री, ठीक है, cos 45 degree one upon root two, ठीक है, ये आप डाल देना, जहां पे 45 डिग्री पे कार खिंचाएगा तो ये वैल्यू डाल देना, समझ गए, क्लियर है, क्लियर। अब कॉस 60 भी आ सकता है तो कॉस 60 के जगह पे वन बाई टू डाल देना, और कॉस 90 आएगा तो क्या डाल देना, जीरो डाल देना, क्लियर है। अब एक बात मैं आपसे पूछता हूं, work डन का मैं क्या फॉर्मूला बताया जो हमेशा सही होगा, F S cos theta. Work done in equal to F into S गलत हो जाएगा, समझ गए, ठीक है। फिर आप बोलोगे तो इस सवाल में आप क्यों work done equal to F into S लगाए, ठीक है, एफ एस कॉस थीटा क्यों नहीं लगाए। चलिए हम लोग एफ एस कॉस थीटा ही लगाते हैं, ठीक है। चलिए अब इस सवाल को हम लोग अगले मेथड से सॉल्व करते हैं, एफ एस कॉस थीटा, ठीक है। चलिए फोर्स कितना दे रखा है, टेन न्यूटन, अच्छी बात है। डिस्प्लेसमेंट कितना है बता, डिस्प्लेसमेंट पांच मीटर। चलिए कॉस थीटा, कॉस थीटा, चलो फोर्स आप कितना लगा रहे हो, फोर्स इधर लगा रहे हो, डिस्प्लेसमेंट भी इधर हो रहा है, फोर्स इधर और डिस्प्लेसमेंट भी इधर, अरे भाई फोर्स इधर और डिस्प्लेसमेंट भी इधर, इसके इसके बीच में कितना डिग्री एंगल, जीरो डिग्री। अरे भाई ये लाइन है, इसी के ऊपर एक और लाइन बना दिए, कितना डिग्री, जीरो डिग्री, समझ गया। वन एट्टी मतलब इसको नाइन्टी डिग्री नहीं समझ लेना, ये लाइन और ये लाइन को, ये दोनों लाइन एक ही जगह पे आ जाएगा, समझ गया, दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब इसके बीच में और इसके बीच में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का जो एंगल है वो जीरो डिग्री है, समझ गए। मतलब कॉस कितना होगा, जीरो डिग्री। और अभी हम आपको क्या याद करवाए थे, कॉस जीरो डिग्री क्या होता है, वन। देखो भाई ten newton into five joule, five metre into one, कितना आ गया, पचास न्यूटन मीटर। देखो भाई यही तो है पचास जूल आंसर, यही तो है पचास जूल, पचास न्यूटन मीटर। आ गया समझ में? मतलब ये वाला फॉर्मूला हमेशा सही होगा, समझ गए, लेकिन ये फॉर्मूला गड़बड़ा जाएगा, समझ गए। तो अब कोई भी सवाल आएगा क्या लगाना है, F S cos theta. Cos theta का आपको पांच वैल्यू बस याद रखना है, इसी से सारा सवाल बन जाएगा। Cos zero degree one, cos thirty degree root three by two, cos forty five degree one by root two, cos sixty degree one by two, cos ninety degree zero, समझ गया। बस आपको इतना याद रखना है, क्लियर। तो एक हेडिंग भी हम लोग डाल देते हैं, work done by a force acting at an angle, समझ गया। Work done by a force acting on an angle, ठीक है। अगर एंगल पे हम लोग फोर्स लगा रहे हैं तो work डन कितना होगा, यही अभी का हेडिंग था, ठीक है, with the direction of displacement, ठीक है।
with the direction of displacement. Clear है? ये हो गया हेडिंग। क्लियर है? ये हो गया प्यारा सा अपना हेडिंग, और इस हेडिंग से रिलेटेड ये हो गया concept. ठीक है, समझ गए? मतलब एंगल पे जब खींचोगे तो एफ एस कॉस थीटा, ठीक है, हमेशा एफ एस कॉस थीटा ही लगा देना। और इस केस में क्या हो जाएगा, कॉस जीरो हो जाएगा जिसका वैल्यू वन होता है, सवाल सेम ही आंसर आएगा, लेकिन हमेशा लगाइएगा एफ एस कॉस थीटा ही। चलिए इसको जल्दी से नोट डाउन कीजिए। सही है, दिख रहा है सब चीज, अच्छे से फोकस कर पा रहा है? हाँ सही है, सही है। और भी एक दो question करवा देता हूँ, ठीक है, question रुक जाइए, करवा देता हूँ एक दो, ठीक है। जो लोग लिख रहे हैं नोट कीजिए, तब तक मैं ऊपर question लिख देता हूँ। कौन सा करवा दूं, इसी से रिलेटेड एक पहले करवा देता हूं, ठीक है। अरे भाई भींगा हुआ है बोर्ड, देखो, a child pulls a toy car through a distance of 20 meter on smooth and horizontal floor. और क्या है, द स्ट्रिंग, स्ट्रिंग मतलब होता है धागा, रस्सी, held in child's hand makes an angle of 60 degree with horizontal surface. If the force applied by the child is 10 newton. अरे भाई question बस पड़ा है, ठीक है, डरना नहीं है देख के। Calculate the work done by child in pulling the car, ठीक है। चलिए अब नीचे वाला मैं रब कर देता हूं, अब तक आप लिख ही लिए होइएगा, ठीक है। सेम यही सवाल है जो अभी मैं पढ़ाया था, सेम वही सवाल है। तब तक आप ट्राई कीजिए, तब तक मैं बोर्ड को साफ सुथरा कर देता हूं।
और सवाल करवाऊंगा, ठीक है, पहले इसको कीजिए, ठीक है। एक सवाल पढ़िए, ठीक है, ये सवाल को पहले रीडिंग लगाना है, ठीक है। A child pull a toy car, ठीक है, एक टॉय कार बना दीजिए, toy car through a distance of 20 metre on a smooth and horizontal floor. ये कैसा फ्लोर है? एकदम स्मूथ है और हॉरिजॉन्टल है। The string held in child is child's hand makes an angle of 60 degree. इसमें एक धागा बांधे हुए है, ठीक है, जो कि कितना डिग्री का एंगल बना रहा है? 60 डिग्री का, 60 degree with the horizontal surface. If the force applied by child is 10 newton, ठीक है, ठीक है, अगर फोर्स जो बच्चा अप्लाई कर रहा है ये 10 न्यूटन है। Calculate the work done by child in pulling the car, ठीक है। अब बोल पूछ ये रहा है कि कितना work डन हुआ इसको खींचने में और कितना दूरी तय किया, 20 मीटर। यहाँ पर मान लेते हैं बच्चा है, ठीक है, गड़बड़ बच्चा बन गया, ठीक है। ये जैसे मान ले बच्चा का हाथ है, इसको पकड़ के खींच रहा है, ठीक है। अरे कैसा बच्चा है भाई, <laughs> चलो हाँ, जैसा भी बच्चा बना सही है। चलिए इसका फॉर्मूला क्या होगा बताइए, work डन क्या होता है, F S cos theta. Force कितना है, 10 न्यूटन। डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, 20 मीटर। कॉस कितना डिग्री, कॉस 60 डिग्री, ठीक है। अब कॉस 60 डिग्री का वैल्यू सबको याद होना चाहिए, क्या होता है, वन बाई टू। कितना आ गया, पाँच सौ न्यूटन मीटर आ गया, मतलब 100 जूल, ठीक है। इसका वैल्यू बस आपको याद कर लेना है, क्लियर है, हो गया। एक और सवाल कर ले। अरे भाई सवाल ही सिर्फ बड़ा था, ठीक है, बनाओगे तो बहुत छोटा था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग एक और सवाल कर लेते हैं जल्दी से। चलिए और भी सवाल हम लोग करते हैं, बुक से उठाता हूं। A crane lifts a crate upwards through a height of 20 metre. अरे भाई सवाल को खुद से पहले ट्राई करना, ठीक है, अगर मैं नहीं बोलूंगा फिर भी। The lifting force provided by the crane is 5 kilo newton, how much work is done by the force. इस सवाल को खुद से पढ़िए। एक मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूं, जहां भी 1 किलो लिखा मिले, किलो मतलब होता है कितना, हजार, समझ गए, हजार, ठीक है। किलो न्यूटन मतलब सॉल्व कर लीजिए, समझ गए, क्लियर है। जैसे यहां पर किलो न्यूटन रहेगा तो क्या होगा, हजार न्यूटन, ठीक है। थोड़ा सा बस हिंट दे दिया। चलिए इसको सॉल्व कीजिए। 5 मैं गिनता हूं, ठीक है, उसके बाद मैं सॉल्व करवाऊंगा। 1 2 3 4 5। चलिए शुरू करें, पढ़ो question. एक क्रेन लिफ्ट से क्रेट अपवर्ड्स, ठीक है, पहले क्रेन हम लोग बनाते हैं। अरे भाई घर बनते हुए में क्रेन देखे हो, जब बड़ा बड़ा अपार्टमेंट बनता हो, बनता रहता है या बिल्डिंग बनता रहता है तो ऐसा ही क्रेन लगा होता है ना, इसी टाइप का क्रेन होता है, ठीक है, इसी टाइप का होता है, जमीन से टिका हुआ होता है, एक उठा हुआ और एक इधर निकला हुआ। अरे ऐसा देखे होगे, रुक जा बताता हूँ, देखे दिखाई जो आपको दिया होगा इस टाइप का, ठीक है, बड़ा सा उठा हुआ जो रहता है। ये जैसे मान ले जमीन है, ये क्या है, जमीन है, ठीक है। जमीन पर से आप देखोगे कि इस टाइप का बड़ा सा निकला रहेगा, समझ गया, इस टाइप का, ठीक है। और ये इस तरह का होता है क्रेन, समझ गया। अरे भाई बड़ा सा क्रेन नहीं देखे, वो घर बनते रहता है उसमें लगा रहता है, और इस सबसे रस्सी भी बंधा होता है ताकि बैलेंस बना रहे, ठीक है। ये जैसे मान लीजिए क्रेन हो गया जो कि क्रेट को ऊपर, मतलब नीचे से ऊपर खींच के ले जाएगा, समझ गए। चलिए क्रेन में हम लोग ये बना देते हैं जो कि खींचेगा, ठीक है, ये भी बना दिया खींचने वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मान लेते हैं क्रेट रखा हुआ है, ठीक है, जिसको खींच के उठाना है, ऊपर ले जाना है। ये सुंदर सा क्रेट है, ठीक है, इसको उठा के ऊपर ले जाना है, इसको उठा के ऊपर ले जाना है। ये रस्सी से बंधा हुआ रहेगा, क्लियर है। अब पढ़ो, एक क्रेट लिफ्ट से क्रेन, एक क्रेन लिफ्ट से crate upward through a height of 20 metre. यहां से इस क्रेट को वो उठा कर ले गया, ये 20 मीटर, कितना दूर ले गया, जैसे मान ले इतना ले गया 20 मीटर, कितना मीटर ले गया, 20 मीटर।
The lifting force provided by the crane is 5 kilo newton, ठीक है। ये जो नीचे से इसको उठा के ले गया, ये उठा के ले गया 5 किलो न्यूटन फोर्स से। कितना फोर्स से खींचा बता? 5 किलो न्यूटन फोर्स से। फोर्स कितना है बता, यहां पर लिख देता हूं, फोर्स है 5 किलो न्यूटन। बता 1 किलो बराबर हजार न्यू, हजार होगा, ठीक है, न्यूटन मतलब न्यूटन, तो कितना 5000 न्यूटन से इसको खींचा, और कितना दूरी तक खींचा के गया, 20 मीटर गया। क्लियर है, ठीक है, समझ गया, ठीक है। फोर्स किधर लगा रहा है, फोर्स लग रहा है इसी डायरेक्शन में, फोर्स लग रहा है इसी डायरेक्शन में, क्लियर है। और डिस्प्लेसमेंट भी कहाँ हो रहा है, ऊपर ही उठ रहा है, समझ गए। दोनों के बीच में कितना डिग्री का एंगल, 0 डिग्री का। वर्क डन क्या होगा, F S cos theta. Force कितना है, 5000 न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट कितना है, 20 मीटर, कॉस कितना डिग्री, 0 डिग्री। क्लियर है। अरे भाई फोर्स, फोर्स मतलब ये जो बड़ा सा क्या है, क्रेट है, इसको ऊपर की तरफ उठा रहा है, मतलब फोर्स ऊपर लग रहा है, और डिस्प्लेसमेंट क्या हो रहा है, ऊपर ही हो रहा है। अरे भाई डिस्प्लेसमेंट ऊपर ही हो रहा है ना, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में कितना degree angle, 0 degree angle. कितना डिग्री एंगल, 0 डिग्री एंगल। पता है ना, इसके और इसके बीच में दो पैरेलल लाइन के बीच में 0 डिग्री का एंगल होता है, समझ गए, ठीक है, क्लियर है। 180 डिग्री नहीं समझ लेना, क्लियर। कितना आ गया आंसर बता, फाइव टू जा टेन, चार जीरो डाल दे, 4 न्यूटन मीटर। क्लियर है, इतना न्यूटन मीटर। क्लियर है। या इसको आप 1 लाख जूल भी लिख सकते हो, ना जूल भी लिख सकते हो। क्लियर है, समझ गए। हजार का मतलब किलो होता है, तो आप इसको किलो में भी कन्वर्ट कर सकते हो। हजार से डिवाइड कर दोगे तो किलो जूल में आ जाएगा, 3 जीरो से 3 जीरो मर गया, 100 किलो जूल। क्लियर, समझ गए, क्लियर है। चलिए अब question और भी करवा दूं क्या? नहीं, और question आप बुक से बना लीजिएगा, ठीक है। बुक में भी आपके बहुत सारा question मिल ही जाएगा, ठीक है। जो भी question सब था इधर उधर का सब मैं अभी करा ही दिया, ठीक है। अगला जो टॉपिक है वो पढ़ा देता हूँ अभी मैं, positive negative and zero work, ठीक है। उसके बाद हम लोग करेंगे एनर्जी एंड इट्स फॉर्म। अगले लेक्चर में हम आपको पढ़ाएंगे energy, kinetic energy, kinetic energy का फॉर्मूला निकालना भी सिखाऊंगा, हो सके तो Potential Energy भी करा दूंगा, ठीक है। चैप्टर थोड़ा लंबा सा है, ठीक है, थोड़ा बड़ा चैप्टर है, थोड़ा बड़ा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। टाइमिंग कितना हो गया, 10:30।
चलो हाँ, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब एक छोटा सा टॉपिक पढ़ा देता हूं, फिर छुट्टी हो जाएगा, ठीक है। Positive, negative and zero work. देखो भाई ये भी बहुत प्यारा सा टॉपिक है, positive, negative and zero work. सबसे पहले हम समझ लेते हैं पॉजिटिव work क्या होता है। पॉजिटिव work बहुत आसान है, बहुत आसान समझो। जैसे मान लो ये जमीन है, इस जमीन के ऊपर एक बक्सा रखा हुआ है, ब्लॉक रखा हुआ है, समझ गए। इसके ऊपर आप फोर्स लगाए और ये बक्सा इसी डायरेक्शन में मूव किया, इसी डायरेक्शन में जिधर आप फोर्स लगाए, ये हो गया पॉजिटिव work. पॉजिटिव work क्या है? Force and displacement are in the same direction. Clear है? फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में होगा, पॉजिटिव work, ठीक है। इस दोनों के बीच में कितना एंगल होगा? एंगल बिटवीन देम, ठीक है। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में कितना degree angle? Zero degree. Zero degree का एंगल होगा, मतलब work कैसा होगा बता? पॉजिटिव, पॉजिटिव work डन, ठीक है, पॉजिटिव work डन। क्लियर है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव होगा। अब आता है सेकेंड, वो है आपका निगेटिव work. देखो भाई निगेटिव work भी बहुत इजी होता है, लेकिन कुछ बच्चों को बहुत ज़्यादा डाउट होता है, समझ गया, बहुत ज़्यादा डाउट होता है, पता नहीं क्यों डाउट होता है। जैसे मान ले ये ब्लॉक है, इसके ऊपर आप फोर्स लगा रहे हो, जैसे मान ले कोई भी भारी सामान रखा हुआ है, यहाँ पर ये सामान रखा हुआ है, हम रखा हुआ है, इसको हम इधर धक्का दे रहे हैं, इधर फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, ये ब्लॉक है, इसको हम लोग इधर धक्का दे रहे हैं, इधर धक्का दे रहे हैं, समझ गए। तो एक और फोर्स जो होता है ना, जो कि इसको पीछे डायरेक्शन में धक्का देता है, इस डायरेक्शन में धक्का देता है, अपोजिट डायरेक्शन में, इसको हम बोलते हैं, अपोजिट डायरेक्शन वाले को बोलते हैं हम लोग फ्रिक्शन फोर्स, ठीक है, फ्रिक्शन मतलब जैसे बड़ा सा अलमीरा रखा हुआ, वो आप उसको जब ऐसे धक्का दे रहे होगे अलमीरा को, तो थोड़ी ना धक्का से वो आगे बढ़ेगा। जब आप फोर्स लगाओगे जोर से कोई भी भारी चीज पर, तो फोर्स तो हम लोग लगा रहे हैं, लेकिन उल्टा अपोजिट साइड में एक और फोर्स लग जाता है, जिसको हम बोलते हैं फ्रिक्शनल फोर्स, जो उसको आगे नहीं बढ़ने देता है, समझ गए, क्लियर। मतलब हम लोग ऐसे धक्का दिए तो उधर से एक और फोर्स लग गया, फ्रिक्शनल फोर्स, समझ गए। अगर कोई भी चीज ऐसे है और ऐसे है तो इसके बीच में कितना डिग्री एंगल, जीरो डिग्री। अगर कोई भी फोर्स हम लोग ऐसे लगा रहे हैं और इसके बीच में और इसके अपोजिट साइड में एक फोर्स लग गया, तो इस दोनों के बीच में 180 डिग्री का एंगल बनता है। कितना डिग्री का एंगल, 180 डिग्री का एंगल। तो यहां पर क्या हुआ बताइए, फोर्स हम लोग इधर लगा रहे हैं और उल्टा डायरेक्शन में ये फ्रिक्शन लग रहा है, मतलब डिस्प्लेसमेंट उल्टा डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। फोर्स एंड एस आर दोनों क्या रहेगा, अपोजिट डायरेक्शन में, समझ गया, अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। फोर्स हम लोग आगे लगा रहे हैं, पीछे की तरफ मार दे रहा है रिएक्शन, समझ गया। इस दोनों के बीच में एंगल कितना है, एंगल बिटवीन देम कितना हो गया, 180 डिग्री, क्लियर है। कितना डिग्री है एंगल, 180 डिग्री, क्लियर। तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या होगा, minus force into displacement, minus मतलब इधर धक्का दिए उल्टा, minus force into displacement. Example हो गया frictional force act in the opposite direction, ठीक है। एग्जाम्पल क्या हो गया, frictional force acts on the direction opposite of force, ठीक है। जिधर आप फोर्स लगाओगे उधर को opposite direction. Frictional force act on the direction opposite to the direction of displacement, opposite to the direction of displacement, clear है, क्लियर। ऐसे धक्का मारोगे उल्टा, समझ गए, क्लियर है। चलिए एक और सवाल है, एक और प्यारा सा है, वो है आपका जीरो work. इसको भी समझ लीजिए, उसके बाद छुट्टी हो जाएगा। नोट नहीं किए थे तो बैक जाके कर सकते हैं आप, ठीक है, ठीक है। तब तक मैं रिवाइज करवाता हूं। चल बता, इस दोनों के बीच में कितना डिग्री का एंगल, जीरो डिग्री का, ठीक है। इसमें इसमें कितना डिग्री, 180 डिग्री, ठीक है। फोर्स ऐसे लगा रहे हो और डिस्प्लेसमेंट ऐसे, कितना डिग्री एंगल, 90 डिग्री, ठीक है। इस दोनों के बीच में कितना डिग्री, 90 डिग्री, क्लियर है। ये जैसे मान ले फोर्स है, ये डिस्प्लेसमेंट है, ये फोर्स है, ये डिस्प्लेसमेंट है। जैसे मान ले ऐसे फोर्स लगाए, ठीक है, और ये डिस्प्लेसमेंट, नहीं तो ऐसे मानना भाई, उल्टा क्यों लिख रहा हूं मैं, पहले समझ ले तब देखना, ठीक है। इधर होगा डिस्प्लेसमेंट, फोर्स इधर लगेगा। चलिए अब समझते हैं हम लोग, ठीक है, इसको पहले समझ लेते हैं उसके बाद। अब है तीसरा concept, ये है आपका जीरो work का concept, ठीक है, जीरो work, जीरो work, ठीक है। जीरो work का जो concept है बहुत इजी है, ठीक है। क्या है इजी वो समझ। जैसे मान ले ये प्यारा सा आदमी है, ठीक है, ये प्यारा सा आदमी है, ये आदमी मान ले कुली है, क्या है, कुली, इसका कान भी बना देते हैं, और ये माथा पर सामान रखे हुए हैं, ठीक है। कुली क्या कर रहा है, माथा पर सामान लेके, ट्रेन से आप उतरे, माथा पर सामान लेके जा रहा है, ठीक है, माथा पर सामान लेके जा रहा है, समझ गया।
माथा पर सामान लेके जा रहा है। अब एक बात बताइए, माथा पर जब आप भारी सामान रखोगे, माथा पर जब भारी सामान रखोगे तब क्या होगा? भारी सामान का वजन तो लगेगा ना भाई। सामान आप माथा पर कोई भी भारी लोगे तो उस सामान का तो वजन होगा। कोई भी चीज का वजन कैसे लगता है? ऊपर से नीचे। और ये जो ऊपर से नीचे लगता है इसको हम क्या बोलते हैं? वेट बोलते हैं, ठीक है। वेट, वेट होता है। वेट पढ़े हो पिछले चैप्टर में? वेट क्या होता है? Mass into gravitation, M G. Weight, weight, weight. कोई भी चीज है तो ऊपर से नीचे वेट, ठीक है। वेट क्या होता है? एम जी, ठीक है। ये वेट एक्चुअल में फोर्स ही तो होता है, वेट फोर्स ही ना होता है, पढ़े थे ना पिछले चैप्टर में। वेट क्या है? फोर्स। क्लियर। तो वेट क्या है? फोर्स। फोर्स ऊपर से नीचे लग रहा है। फोर्स अभी कैसे लग रहा है? मान ले ये फोर्स लग रहा है ऊपर से नीचे, फोर्स लग रहा है ऊपर से नीचे, बड़ा सा सामान लेके चल रहे हैं तो, और बड़ा सा सामान लेके मान लो कुली आगे की तरफ जा रहा है, इधर की तरफ मान ले ये कुली आगे की तरफ इधर की तरफ चल रहा है, इधर की तरफ इसका डिस्प्लेसमेंट है, समझ गया। फोर्स इधर, डिस्प्लेसमेंट इधर, दोनों के बीच में कितना डिग्री का एंगल बन रहा है बता? इस दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक है। बहुत ईजी है भाई, चलो हम लोग समझ लेते हैं। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है बता? यहाँ पर फोर्स एंड डिस्प्लेसमेंट कितना डिग्री पे है? 90 डिग्री पे है, समझ गए। और work डन का फॉर्मूला बोल क्या होता है? F S cos theta, F S cos 90 degree. और अभी हम आपको क्या पढ़ाए थे? कॉस 90 का वैल्यू जीरो, तो एफ एस इंटू जीरो क्या हो जाएगा? जीरो। work डन क्या हो गया? जीरो। अगर कूली माथा पर सामान लेके चल रहा है तो साइंस के टर्म में work डन क्या है? जीरो। क्लियर, समझ गए? तो ये कोई काम करना नहीं हुआ, एग्जाम्पल हो गया a coolie carrying load on his head, समझ गए। एग्जाम्पल क्या है? और coolie carrying load on his head, ठीक है। अगर कोई भी कूली माथा पर सामान लेके जा रहा है, भारी सामान, समझ गए, तो वो work डन नहीं बोलते हैं, समझ गए। हालांकि वो भी काम है, हर एक काम का इज्जत करना चाहिए, ठीक है, उसका भी रेस्पेक्ट करना बनता है, ठीक है, समझ गए, ठीक है। यहीं पर आपका लेक्चर समाप्त होता है। हम लोग मिलते हैं अगले लेक्चर में, वहां पर हम लोग एनर्जी के बारे में और भी बहुत सारा चीज बातचीत करेंगे। तब तक के लिए all the best, bye bye, जय हिंद।